नमस्कार दोस्तों, शुभ संध्या, शुभ सायंकाल, good evening to all of you. स्वागत करता हूं आप सभी का इस चैनल Bihar Adda247 में और इस जबरदस्त क्लास में जिसमें हम देखने वाले हैं जीके जीएस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। तो सभी लोग जुड़ जाएंगे। BSSC Inter Level के सभी आ, साथियों का मैं स्वागत करता हूं। वंदना जी हैं, सुनील जी जुड़ चुके हैं, फहाद जी, मनीष, मृत्युंजय, जितेंद्र सिंह, सौरभ यादव जी, अनीता देवी जी, आप सभी का स्वागत है। राजेश चौरसिया जी जुड़ चुके हैं, सोनू आलम जी। तो सबसे पहले तो मैं अपना परिचय, हालांकि आप लोग जानते होंगे, कुछ लोग कुछ लोग नहीं जानते होंगे। मेरा नाम है कौशलेंद्र प्रताप सिंह और मैं फैकल्टी हूँ अब जीके जीएस का। आप लोगों का जीके जीएस मैं ही पढ़ाने वाला हूँ, न केवल वाईटी पर बल्कि आज से वाईटी और कल से आपकी पेड क्लास भी स्टार्ट होने वाली है, ठीक है। तो आज हम देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण सवालों को, कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को, लेकिन उससे पहले एक चीज़ आपको करना है और वो क्या है, आपको सेशन को शेयर करना है अपने सभी ग्रुप्स में, अपने सभी साथियों के साथ बता दीजिए भैया जीके जीएस क्लास स्टार्ट हो चुकी है। और मुझे साथ ही साथ कमेंट करके आप लोग बताएंगे कि ऑडियो वीडियो सब कुछ प्रॉपर है, आप लोग मुझे देख पा रहे हैं और सुन पा रहे हैं। निश्चित रूप से जब ये क्लास खत्म होगी तो आपको काफ़ी मज़ा आएगा, ठीक है। मतलब मेरा जो अप्रोच है, मेरा अप्रोच कुछ लोग पढ़े होंगे मुझसे, जानते होंगे, जो नहीं पढ़े हैं आज जान जाएंगे। मेरा अप्रोच है थोड़ा सा विजुलाइज करके चीज़ों को पढ़ाता हूँ। खास तौर पर आप लोग, अगर मैं बात करूँ ज्योग्राफी की, चाहे वर्ल्ड हो या इंडियन हो, आप जब पढ़ते हो तो उसको रटने की कोशिश करते हैं, है ना। बहुत सारे हमारे साथी हैं जो रटने की कोशिश करते हैं दोस्तों, तो अब रटना भूल जाइए, अब मैं आ गया हूँ, बिल्कुल सारी चीज़ें देखेंगे, जानेंगे और पूरा जितना मैप है ना, चाहे इंडियन हो या वर्ल्ड हो, आपके दिमाग में घुमा दूंगा मैं, ठीक है। सब लोग एकदम याद हो जाएगा, क्लास में ही सारी चीज़ों को याद करवाऊंगा निश्चित रूप से, और आप लोगों को सफलता की देता हूं हंड्रेड परसेंट गारंटी। अभी बस आपको क्या करना है, मेरे साथ मेहनत करते रहना है, मेरे साथ और मेरे पे पूरा विश्वास रखना है दोस्तों, क्योंकि विश्वास ही हमें क्या करता है, एक दूसरे के साथ सहज बनाता है। तो आप सभी लोग जल्दी जुड़ जाएंगे, मुझे लगता है कि कई लोग आ चुके हैं, ठीक है। ज्योति चौहान जी, आरपी सिंह जी, और हाँ बात करते हैं जितेंद्र सर की। देख पा रहा हूँ कि काफ़ी जो है कमेंट आ रहे हैं, जितेंद्र सर अभी तक पढ़ाते थे। देखिए सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, मैं इसलिए नहीं पढ़ाता था क्योंकि टीचर की वैकेंसी काफ़ी, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स थे और उसमें मैं बिजी था बहुत, बहुत सारी मेरी क्लासेस चल रही थी, जितेंद्र सर ले रहे थे क्लास। निश्चित रूप से बहुत ही अच्छा जितेंद्र सर पढ़ाते हैं और पढ़ा भी रहे थे आप लोगों को, लेकिन अब जो है ये क्लास कंटिन्यू मैं करूँगा, ठीक है। तो क्लियर है मृत्युंजय जी, आगे बढ़ा जाए, सेशन की शुरुआत करते हैं दोस्तों। और आप लोग क्या करेंगे, सपोर्ट इतना ही करना है कि आप लोगों को सेशन को शेयर करना है। जितने भी भाई बंधु हमारे नहीं जानते हैं कि क्लास स्टार्ट हो चुकी है, तो उनको बस ये पता चल जाए कि भाई क्लास स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला क्वेश्चन। पहला सवाल आज के आपके सेशन का मॉक वन का पहला सवाल कौशलेंद्र सर यानी मेरे द्वारा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है दोस्तों, सभी लोग आंसर करेंगे और मेरी क्लास में आप सबको आंसर करना है। सबसे पहले तो अभी मैं बताता हूं इसके पीछे मनोवैज्ञानिक कारण।
पहला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षद्वीप समूह का सबसे बड़ा द्वीप है? आप जानते हैं लक्षद्वीप समूह में बहुत सारे द्वीपों से मिलकर के बना है, ठीक है। और ये कहां पर ये द्वीप समूह है? तो ये द्वीप समूह संबंधित है दोस्तों अरब सागर में। किससे? अरेबियन सी से, अरब सागर से संबंधित है। अरब सागर कहां पर है? भारत के पश्चिम में अरब सागर है और वहां पर जितने भी द्वीप समूह जिन पर भारत का नियंत्रण है वो कौन से हैं? लक्षद्वीप समूह के नाम से जाने जाते हैं। ये हमारा क्या है? केंद्र शासित प्रदेश भी है। बिल्कुल सही, ए ऑप्शन मैक्सिमम लोग यहां पर बता रहे हैं। देखिए ए ऑप्शन बता रहे हैं मिनिकॉय, कितना बढ़िया आप लोग बता रहे हैं। देखिए बस सबसे जरूरी क्या है दोस्तों, सबसे जरूरी है आंसर बताना, आंसर को टिक करना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप आंसर बताते हो, कमेंट करते हो, तब आप क्या करते हो, आप क्लास से कनेक्टेड हो जाते हो। और एक बार क्लास से कनेक्टेड हो गए ना, बिल्कुल धूम मचा देंगे। अगर नहीं आएगा तो आ जाएगा, लेकिन हाँ सबको आंसर करना है, ऐसा कोई नहीं होगा क्लास मेरा स्टूडेंट जो आंसर ना करे। तो सभी साथियों से मेरी गुजारिश है, आंसर सभी लोग करेंगे, लगातार कमेंट करेंगे, जो भी आता है जैसा आता है, तुक्का लगाना है तुक्का लगाइए, लेकिन लगाइए जरूर, क्योंकि जब तक आप गलत नहीं करेंगे आप सही करने की क्षमता अपने अंदर विकसित नहीं कर पाएंगे। चलिए तो बात करें लक्षद्वीप की। आप जानते हैं कि हमारा प्यारा भारत जो है, यहाँ पर आप देखेंगे इसके पश्चिम में, ये है पश्चिम, पश्चिम में स्थित है अरब सागर, ठीक है, भारतीय प्रायद्वीप की बात कर रहा हूँ, अरब सागर। नीचे आप देखेंगे हिंद महासागर, इंडियन ओशन है, और पूरब में आप देखेंगे बे ऑफ बंगाल यानी बंगाल की खाड़ी, बे ऑफ बंगाल है, बंगाल की खाड़ी है। तो मैंने आपसे कहा कि सबसे पहले तो क्या लक्षद्वीप किससे संबंधित है, तो अरब सागर से संबंधित है, अरेबियन सी से, ठीक है ना। यहीं पर छोटे छोटे बहुत सारे द्वीप हैं और इन्हीं द्वीपों में से आपसे पूछा जा रहा है कि सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है। तो मिनिकॉय कई लोगों ने बताया, मिनिकॉय नहीं होगा दोस्तों, बल्कि हो जाएगा C option Androth island. Androth जो आइलैंड है इसी का एक जो है पार्ट है, सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाला है। क्लियर। अगर बात करें लक्षद्वीप की राजधानी की, तो राजधानी हो आपकी हो जाएगी कावरत्ती, राजधानी हो जाएगी कावरत्ती दोस्तों, ठीक है। तो एक बार इसकी लोकेशन हम देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये हमारा प्यारा भारत और खासतौर पर केरल का तट है, मालाबार तट है। इसको आप किस नाम से जानते हो? मालाबार तट के नाम से जानते हो, मालाबार कोस्ट है ये। अब यहाँ पर आप देखेंगे ये सभी द्वीप क्या है, लक्षद्वीप समूह का पार्ट है और उसमें एंड्रोथ आइलैंड कहाँ पर है, ये है एंड्रोथ आइलैंड। अगर बात करेंगे इसकी राजधानी की तो ये है कावरत्ती राजधानी इसकी। और यहाँ पर अगर मिनिकॉय की बात करते हैं तो नीचे नीचे यहाँ पर मिनिकॉय स्थित है। मिनिकॉय को कावरत्ती से अलग करने वाला एक चैनल है जिसका नाम है यहाँ पर नाइन डिग्री चैनल, तो ये भी याद रखेंगे नाम। देखिए एक क्वेश्चन से मैं चाहूंगा कि दस क्वेश्चन आपका कवर हो। नाइन डिग्री चैनल यहां पर अलग करता है किसको किसको, तो मिनिकॉय को अलग करता है लक्षद्वीप की राजधानी कावारत्ती से। एक और आपने चैनल पढ़ा होगा एट डिग्री चैनल पढ़ा है, जरा मुझे कमेंट करके बताइए कि एट डिग्री चैनल किसको किसको अलग करता है। एक बार सभी लोग कमेंट करके बताएंगे कि एट डिग्री चैनल किसको किसको अलग करता है। चलिए। <clears throat> फर्स्ट वाले में ही आउट हो गए। नहीं, आउट नहीं हुए। देखिए, अगर आपका ये क्वेश्चन का आंसर आपका अगर गलत हुआ है तो इसका मतलब आप आउट नहीं हुए, इसका मतलब आप क्लास में इन हुए हैं, ठीक है ना। क्योंकि जब तक आप गलत नहीं करोगे, फिर से मैं कह रहा हूं, जब तक आप गलत नहीं करोगे ना तब तक आप सही नहीं कर सकते हो, ठीक है ना। सफलता के लिए असफलता का होना जरूरी है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए, आ, आप लोग मेहनती हैं, नो डाउट, बहुत मेहनत करते हैं आप लोग। एक शेर है हफीज़ बनारसी का कि चले चलिए कि चलना ही दलीले कामरानी है, चले चलिए कि चलना ही दलीले कामरानी है, जो थक कर बैठ जाते हैं वो मंजिल पा नहीं सकते। अगर आप लोग क्लास में कमेंट नहीं कर रहे हो, इसका मतलब आप कनेक्टेड नहीं हो पाओ क्लास से। और अगर आप कनेक्टेड नहीं हो पाए ना, तो जो मैं बताऊंगा, आप क्या करते हैं, आप गलत किए, अब आप सही चीज जान गए कि एंड्रोथ आइलैंड है, जब कभी क्वेश्चन आएगा तो हम इसको मारेंगे, सी ऑप्शन एंड्रोथ आइलैंड को मारेंगे। अब आपको ये पता चल गया, लेकिन अगर आप कमेंट नहीं करोगे तो वही मिनिकॉय आपके दिमाग में घूमता रहेगा और जब पेपर में आ जाएगा तो वही मिनिकॉय मेरे दोस्तों आप लगाओगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत में सबसे अधिक मैंग्रोव कवर है? मैंग्रोव क्या है? मैंग्रोव वनस्पतियां हैं, खास तौर पर तटीय क्षेत्रों में पाई जाने वाली। तटीय क्षेत्रों यानी समुद्र तट पे आप देखेंगे तो वहां पे मैंग्रोव वन आपको देखने को मिलेगा। और यहां पर आपसे पूछ रहा है कि सबसे ज्यादा मैंग्रोव कवर कहां पर है? गुजरात में, पश्चिम बंगाल में, आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में। Which of the following states has the highest mangrove cover in India? सभी साथी बताएंगे। देखिए कितना बढ़िया बता रहे हैं, देखिए सभी लोग बी ऑप्शन बता रहे हैं, राजेश जी, ज्योति और सोनी है, सूरज है, अभिमन्यु, क्या नाम है, अभिमन्यु जी, अच्छा बहुत बढ़िया। पूजा चौधरी बी ऑप्शन बता रही है यहाँ पर। चलिए तो बी ऑप्शन आप लोग दोस्तों बता रहे हैं, कई लोग ए ऑप्शन बता रहे हैं, कई लोग सी ऑप्शन बता रहे हैं, और जो गलत बताते हैं वो मेरे लिए बहुत प्रिय है। भाई आप गलत बताते हो तो आप निश्चित तौर पर सही सीख पाओगे। फिर से मैं कह रहा हूं, तो कमेंट सबको करना है दोस्तों। कमेंट में देख पा रहा हूं आंसर बहुत कम आ रहा है, बहुत कम आंसर आ रहा है। आलसपन बिल्कुल छोड़िए, ठीक है, और कमेंट सबको करना है। चलिए तो यहां पर आप लोगों ने बताया कि भारत में मैंग्रोव कवर सबसे ज्यादा पूछ रहा है, सबसे ज्यादा कहां पर है, तो ये दोस्तों हो जाएगा पश्चिम बंगाल। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब क्यों सही है बी ऑप्शन, क्यों सही है? क्योंकि आपने पढ़ा होगा गंगा और ब्रह्मपुत्र, गंगा प्लस ब्रह्मपुत्र नदियों के द्वारा क्या किया गया है, नदियों के द्वारा बे ऑफ बंगाल में विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा, विश्व का सबसे बड़ा लार्जेस्ट डेल्टा, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा निर्मित किया गया है, सबसे बड़ा डेल्टा। और इस बड़े डेल्टा का क्या नाम है एक बार जरा कमेंट करके बताइए। तो इस डेल्टा का नाम है सुंदरवन डेल्टा। क्या नाम है? सुंदरवन डेल्टा। और चूंकि ये सबसे बड़ा डेल्टा है, क्लियर, तो यहां पर मैंग्रोव कवर सबसे ज्यादा है। जरूरी नहीं इसलिए मैंग्रोव कवर है, बल्कि डेल्टा बहुत सारे छोटे छोटे आइलैंड्स बनते हैं। डेल्टा क्या होता है? सुंदरवन डेल्टा इसका नाम है दोस्तों। और इसका नाम सुंदरवन कैसे पड़ गया, बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है। इसका नाम सुंदरवन कैसे पड़ा, सुंदरवन डेल्टा का नाम सुंदरवन कैसे पड़ा? इसका नाम क्योंकि मैंग्रोव में ही, मैंग्रोव में ही एक वृक्ष होता है जिसका नाम है सुंदरी, नाम ही है सुंदरी। देखिए बहुत खूबसूरत सुंदरी वृक्ष, सुंदरी एक पेड़ का ट्री का नाम है दोस्तों, और इसी सुंदरी पेड़ की अधिकता की वजह से, जो कि एक मैंग्रोव ट्री है, अधिकता की वजह से इस पूरे डेल्टा का नाम पड़ गया सुंदरवन डेल्टा। सुंदरवन डेल्टा न केवल भारत बल्कि बांग्लादेश में भी स्थित है। भारत की अगर बात करें तो पश्चिम बंगाल हो जाएगा और यहाँ पर बंगाल टाइगर पाया जाता है। अब मैंग्रोव ट्री की बात करते हैं तो मैंग्रोव ट्री जो है तटों की रक्षा करने के लिए जाने जाते हैं, तट की रक्षा करते हैं। तट की रक्षा किससे? आप जानते हैं कि बहुत बड़े बड़े ज्वार भाटा आते हैं। आप लोगों ने समंदर देखा होगा, देखा ही होगा, कुछ लोगों ने देखा होगा। तो समंदर का आपने आपने देखा होगा तो ज्वार भाटा बड़ी बड़ी लहरें आती हैं और लहरें आती हैं तो समंदर से टकराती हैं। जब तट से टकराएंगी तो तट पे जो मिट्टियां होंगी उसका कटाव करेंगी ना, उसको कटाव करेंगी। अगर मैंग्रोव ट्रीज होगा तो ये अपनी जड़ों के द्वारा मिट्टी को बांधे रखते हैं, मतलब मृदा अपरदन जो होता है, सॉइल इरोजन जो होता है, उसको रोकते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कहाँ पर? तटों पर, कोस्टल रीजन में। ये मिट्टी के कटाव को बचाते हैं, तटों की रक्षा करते हैं, तटों पर रहने वाले जीव जंतुओं की रक्षा करते हैं, बंगाल टाइगर की रक्षा करते हैं, सुंदरी पेड़, ठीक है, इसलिए सुंदरवन। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। बाकी तमिलनाडु में भी पाए जाएंगे, तमिलनाडु में बहुत कम, आंध्र प्रदेश पाए जाते हैं, उड़ीसा में पाए जाते हैं, गुजरात में पाए जाएंगे, हर जगह मैंग्रोव पाए जाएंगे, लेकिन सबसे ज़्यादा दोस्तों पाए जाएंगे कहाँ पर? तो पश्चिम बंगाल में सुंदरवन डेल्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। चलिए सभी लोग तेजी के साथ बताएं जवाब, निम्नलिखित में से कौन सी नदी फतुहा के पास, कई लोग आप में से फतुहा से हैं, जरा मुझे बताएं कि कितने लोग फतुहा से हैं। फतुहा के पास गंगा में मिलती है, कौन सी नदी फतुहा के पास गंगा में मिलेगी, यानी गंगा की ट्रिब्यूटरी नदी पूछ रहा है दोस्तों। तो मेरा नाम है कौशलेंद्र प्रताप सिंह, स्टार्टिंग में ही मैंने बता दिया, कौशलेंद्र प्रताप सिंह केपी सर आप लोग ही बहुत प्यार से कहते हैं। तो कौशलेंद्र प्रताप सिंह मेरा नाम है दोस्तों, जीके जीएस फैकल्टी हूँ, लंबे समय से पढ़ा रहा हूँ Bihar अड्डा पर भी, ठीक है। बहुत मज़ा आने वाला है, हमारा जो अब सफ़र स्टार्ट हुआ ना, देखिए कितना मज़ा आएगा। चलिए तो यहाँ पर बता रहे हैं पटना सिटी से अभिषेक कुमार चौधरी जी बता रहे हैं पुनपुन, कितना बढ़िया, देखिए कितना बढ़िया बताया पुनपुन। तो पुनपुन बिल्कुल सही जवाब है, पुनपुन नदी। और छठ पूजा में क्या होता है, फतुहा के पास देखिए कई जितना भी बहुत भीड़ लग जाती है पुनपुन में, जो है छठ पूजा मनाया जाता है, ठीक है। तो पुनपुन नदी और फतुहा स्टेशन भी है, कितने लोग हैं वहां से? फतुहा से, फतुहा रेलवे स्टेशन भी है। तो वहां पर फतुहा के पास में पुनपुन रिवर गंगा में मिल जाती है, ऐसे गंगा बह रही, ठीक है, गंगा बह रही, गंगा नदी है, गंगा नदी, गंगा से ऐसे पुनपुन जाकर के मिल जाती है। इस स्थान का क्या नाम है? इस स्थान का नाम है दोस्तों फतुहा, जो कि पटना के समीप है, पटना के पास में स्थित है। पुनपुन इसका नाम है। पुनपुन नदी कहाँ से निकलती है? तो ये निकलती है दोस्तों हजारीबाग के पठार से। कहाँ से? हजारीबाग का पठार, हजारीबाग का पठार छोटा नागपुर पठार का उत्तरी विस्तार है। हजारीबाग प्लेट्यू क्या है? छोटा नागपुर प्लेट्यू का ही उत्तरी विस्तार है। क्लियर? तो यहाँ पे हजारीबाग के पठार पर क्या करती हैं, ये निकलती है पुनपुन और जाकर के गंगा से मिल जाती है। तो पुनपुन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बहुत ही अच्छा आंसर आप लोगों ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, अगला सवाल।
अब आप लोग देख सकते हैं कि गंगा, ये Bihar, Bihar का मैप है, हमारा प्यारा Bihar. अब यहाँ पर देखिए गंगा से कौन-कौन सी नदियां कहाँ-कहाँ मिलती हैं, सब कुछ मैं आपको बता देता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार सवाल पूछा जाता है। अगर बात करेंगे सोन की, तो देखिए सोन सबसे पहले मिलती है पटना के ही पास में, एक स्थान है, स्थान का नाम यहाँ लिखता हूँ मनेर। पटना के पास में मनेर स्थान है जहां पर सोन नदी मिलती है। सोन नदी निकलती कहां से है? तो यहां पर निकलती है दोस्तों अमरकंटक से। कहां से? अमरकंटक। अमरकंटक चोटी से निकलती है। और अमरकंटक चोटी किसकी सबसे ऊंची चोटी है? मैकाल पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है, मैकाल पर्वत की। और मैकाल पर्वत किसका पार्ट है? तो सतपुड़ा का पार्ट है, सतपुड़ा रेंज का पार्ट है मैकाल पर्वत। और मैकाल पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है, अ, ये अमरकंटक चोटी। अमरकंटक चोटी से निकलती है सोन नदी, किसके बीच से? किसके बीच? कैमूर पहाड़ियों और सोनापार पहाड़ियों के बीच से बिल्कुल निकलती है। और यहाँ पर पटना के मनेर, मनेर में क्या फेमस है? तो मनेर में लड्डू फेमस है। मनेर का लड्डू आप लोगों ने चखा भी होगा, खाया भी होगा। अब देखिए यहाँ पर घाघरा नदी मिलती है। घाघरा कहाँ पर मिलती है दोस्तों? तो घाघरा मिलती है छपरा के पास में। कहाँ पर? छपरा के पास में घाघरा नदी सबसे पहले Bihar मिलती है। फिर उसके बाद मनेर में सोन, पुनपुन फतुहा में। गंडक की अगर बात करते हैं तो गंडक कहाँ मिलेगी? गंडक मिलती दोस्तों हाजीपुर और सोनपुर के बीच में। सोनपुर का मेला भी लगता है, आप लोग घूमने जाते होंगे। हाजीपुर और सोनपुर के बीच में गंडक रिवर गंगा से मिल जाती है। अगर बात करते हैं आगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि सबसे इंपॉर्टेंट क्या, अब यहाँ पर देखिए कोसी, कोसी नदी है। कोसी नदी का जो संगम है गंगा से, इस किस नाम से जाना जाता है? कई लोग नहीं जानते होंगे, बता देता हूँ, त्रिमोहिनी संगम के नाम से जाना जाता है। और त्रिमोहिनी संगम इतना इंपॉर्टेंट, ये कहाँ पर स्थित है? कटिहार जिले में। कटिहार जिले में Bihar का शोक कही जाने वाली कोसी नदी कटिहार जिले में गंगा से मिलती है। कहां पर? तो त्रिमोहिनी संगम। त्रिमोहिनी संगम बहुत इंपॉर्टेंट जगह है दोस्तों। यह इतना इंपॉर्टेंट आप समझिए कि पूरे भारत में 12 संगमों को चुना गया, 12 संगम को चुना गया जहां पर महात्मा गांधी की अस्थियां विसर्जित हुई, और एक उनमें से संगम यह भी है त्रिमोहिनी संगम, जहां पर महात्मा गांधी की अस्थियां विसर्जित की गई। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, मुझे लगता है आप लोग जानना चाहिए। चलिए, तो ये कुछ नदियां हैं दोस्तों जो कि गंगा से मिलती हैं और लगातार सवाल पूछा जाता रहा है, तो मुझे लगता है कि कवर हो चुका है, काफ़ी बातें इसमें सीख चुके हैं। और बाकी गंगा रिवर सिस्टम को जिस दिन पढ़ा दूंगा ना, आपके दिमाग में पूरा छप जाएगा, पूरा इमेज बना करके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। अगला सवाल बहुत इंपॉर्टेंट, ये भी क्वेश्चन है, कई बार सवाल पूछा गया। भारत में द्वितीयक क्षेत्र में सम्मिलित है, the secondary sector in India is included. क्या सेकेंडरी सेक्टर, लेकिन किस चीज का सेकेंडरी सेक्टर? अरे द्वितीयक क्षेत्र, लेकिन किस चीज का, समझ में आ जाएगा जब आप ऑप्शंस देखेंगे, डेयरी, फिशरीज, विनिर्माण, मैन्युफैक्चरिंग, वानिकी। तो यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं। कौन से सेकेंडरी सेक्टर, द्वितीयक क्षेत्र के अंतर्गत कौन सी चीजें आ जाएंगी? जवाब आना स्टार्ट हो गया, लेकिन जवाब आ रहा है कम।
जवाब आ रहा है कम दोस्तों, जवाब को बढ़ाइए तेजी के साथ, सभी लोग जवाब को बढ़ाएंगे, जवाब बढ़ाएंगे जबरदस्त तरीके से, शानदार तरीके से। बिल्कुल मैं चाहता हूं हर एक स्टूडेंट का कमेंट आना चाहिए इस पर, सभी का, आप सभी का कमेंट आना चाहिए। सी ऑप्शन रवि कुमार, बबीता, रोशनी, नंदन, दिनेश, सोनी, रॉकेश, सिंपी हैं, अंजलि हैं, मोहम्मद नीतीश जी हैं, सॉरी नीतीश जी हैं, यादव नीतीश जी हैं, राखी हैं, अनीता देवी हैं, श्रेया गुप्ता हैं। सभी लोगों ने देखिए, सभी साथियों ने जबरदस्त तरीके से बताया है। सी ऑप्शन कुछ लोग, कुछ लोग ए ऑप्शन बता रहे हैं। चलिए अच्छा, यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ कि थोड़ा सा विकल्पों में थोड़ा सा इधर उधर हो गया ना, मतलब ए के बाद तो होना चाहिए था बी, यहाँ पर बी होना चाहिए था, यहाँ पे सी होना चाहिए था। क्लियर? तो यहाँ पर हो सकता है कि इसलिए आप लोगों सी में थोड़ा कंफ्यूज हो गए होंगे, निश्चित रूप से आप लोग हो सकते हैं। अजीज आदमी गुड इवनिंग, चलिए आप लोग भी आ गए हैं क्या? <laughs> चलिए, तो भारत में द्वितीय क्षेत्र में सम्मिलित है द सेकेंडरी सेक्टर। अब आप लोग जानते हैं, मैं आपको बता देता हूं, सबसे पहले तो आपको ये जानना है कि अर्थव्यवस्था, शायद आप लोगों ने पढ़ा होगा, इकोनॉमी को जानते होंगे, ठीक है ना, अर्थव्यवस्था इकोनॉमी, ठीक है ना। इकोनॉमी के कुछ प्रमुख सेक्टर, कुछ मेन सेक्टर्स होते हैं इकोनॉमी में, ठीक है। और कितने, वैसे तो पांच सेक्टर हैं दोस्तों, लेकिन तीन सेक्टर आपको पढ़ना है, तीन सेक्टर मेन होते हैं। तीन सेक्टर में बांटा जाता है किसको, इकोनॉमी को। अर्थशास्त्र की बात नहीं कर रहा हूं, ध्यान समझिए, अर्थशास्त्र और अर्थव्यवस्था में बहुत अंतर है, ठीक है। अर्थव्यवस्था की बात कर रहा हूं, जब किसी देश के इकोनॉमी की बात, हमेशा देश के लिए ना इकोनॉमी शब्द का इस्तेमाल होता है, अर्थव्यवस्था का इस्तेमाल होता है। भारत का अर्थशास्त्र नहीं होता, भारत की अर्थव्यवस्था होती है। तो यहाँ पे अर्थव्यवस्था दोस्तों मैंने बताया सेक्टर्स कितने, तो तीन क्षेत्र होते हैं। प्रमुख क्षेत्रों को देखेंगे तो तीन क्षेत्र। अब देखिए कभी नहीं भूल पाएंगे आप लोग, फिर से मैं कह रहा हूं कभी नहीं, ध्यान सुनिएगा बस। यहाँ पर देखिए पहला होता है दोस्तों कौन सा, तो प्राइमरी सेक्टर, प्राथमिक क्षेत्र होता है, प्राइमरी सेक्टर प्राथमिक क्षेत्र। दूसरा है द्वितीयक क्षेत्र, और तीसरा है, तीसरा क्या हो जाएगा, वही तृतीयक क्षेत्र हो जाएगा, तीसरा तृतीयक क्षेत्र। अब इसमें इंटरेस्टिंग क्या है देखिए, याद करने की जरूरत नहीं, ना ही रटने की जरूरत है मेरी क्लास में, समझने की जरूरत है। एक बार समझ जाएंगे तो पूरी लाइफ याद रहेगा। देखिए प्राथमिक क्षेत्र की अगर बात करते हैं, प्राइमरी सेक्टर की बात करते हैं, तो इसको बोलते हैं कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र भी, एग्रीकल्चर सेक्टर बोला जाता है, कृषि क्षेत्र बोला जाता है, ठीक है। सेकेंडरी सेक्टर क्या बोला जाता है, विनिर्माण, विनिर्माण उद्योग एवं विनिर्माण क्षेत्र भी बोला जाता है, उद्योग एवं विनिर्माण क्षेत्र, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, विनिर्माण क्षेत्र बोला जाता है। अब आपको पता ही नहीं होगा कि विनिर्माण, अगर मैं कई लोगों से पूछ लूँ ना कि विनिर्माण क्या है दोस्तों जरा बताइए, तो मुझे पूरा मैं यकीन हूँ कुछ लोग तो भूल जाएंगे भाई विनिर्माण है क्या, नहीं पता होगा, मैन्युफैक्चरिंग होता क्या है नहीं पता होगा, ठीक है। और तृतीय क्षेत्र को बोला जाता है दोस्तों सेवा क्षेत्र, सर्विस सेक्टर। क्या बोला जाता है, सर्विस सेक्टर। अब समझिए, देखिए अब इसमें जो है क्या होगा।
आ, अगर हम बात करते हैं प्राइमरी सेक्टर की, तो जितने भी नेचुरल प्रोडक्ट्स हैं ना, नेचुरल प्राकृतिक जितने भी चीज़ें हैं, नेचुरल प्रोडक्ट्स जितने भी हैं दोस्तों, उसको आप इसमें रखिए। नेचुरल प्रोडक्ट्स का मतलब जो हमने आपने नहीं बनाया बल्कि ईश्वर ने, प्रकृति ने बनाया है। जैसे अगर मैं कहूँ कि वन, जंगल, वन को किसने बनाया, जरा बताइए तो, वन को क्या हम इंसानों ने बनाया? वन को किसने बनाया, हम इंसानों ने या फिर प्रकृति ने, नेचर ने बनाया? तो आप लोग कहेंगे ऑब्वियस सी बात है, नेचर ने बनाया। ठीक है, अब देखिए अगर मैं कहूं झील किसने बनाया और झील में मछली को किसने बनाया, तो क्या इंसानों ने बनाया? नहीं, कृत्रिम आर्टिफिशियल नहीं है, ये किसने बनाया? नेचर ने बनाया दोस्तों। तो ये मछलियों को नेचर ने बनाया, वन को नेचर ने बनाया। अगर बात करते हैं दूध, दूध किससे आया? किससे आया? एनिमल हस्बेंड्री। तो मतलब पशु, पशुओं से दूध मिलता है, गाय भैंस इनसे दूध मिलता है, बकरी से दूध मिलता है। तो दूध किसने बनाया? क्या हमने बनाया? नहीं, मानव ने नहीं बनाया, प्रकृति ने बनाया, नेचर ने। तो जितने भी नेचुरल प्रोडक्ट्स होते हैं, दूध हुआ, पशुपालन हुआ, मछली हुआ, मत्स्य पालन हुआ, वन हुआ, ये सभी, और साथ ही साथ इसमें आ जाएगा कृषि, ठीक है ना, खेती, ये सभी आते हैं प्राथमिक क्षेत्र में। अब बताइए रटने की जरूरत पड़ी? नहीं, बिल्कुल रटने की जरूरत नहीं पड़ी। अब देखिए द्वितीय क्षेत्र, सेकेंडरी सेक्टर में क्या होता है, इसको विनिर्माण बोलते हैं। पहले से ही निर्मित वस्तुओं को अगर तोड़ मरोड़ करके एक नई चीज बना दिया जाए, भाई ये पेन बना, अब ये मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में आएगा। पेन ये बनी, पेन कैसे बनी? प्लास्टिक रहा होगा पहले, फिर इसमें इंक रहा होगा, अब बहुत सारी चीज़ों को हम क्या किए, ऐड करके ये पेन बना दिए। तो ये मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में आएगा दोस्तों। किसमें आएगा? मैन्युफैक्चरिंग में, द्वितीय क्षेत्र में। द्वितीय क्षेत्र में क्या होता है, इसी नेचुरल प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हुए, यानी प्राथमिक क्षेत्रों को कच्चे माल के रूप में, रॉ मटेरियल के रूप में यूज करते हुए कोई नई वस्तु बना दे, कोई नई चीज बना दे। जैसे, जैसे हमने इस वन से एक लकड़ी काटा, एक वृक्ष काटा, और उस लकड़ी से हमने क्या बनाया, हमने बनाया फर्नीचर्स, कुर्सी, मेज हमने बनाया। तो ये सब किस में आ जाएगा? ये सब आ जाएगा द्वितीय क्षेत्र में, विनिर्माण सेक्टर, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। क्लियर। अब तृतीय क्या है, सेवा क्षेत्र क्या है, मैं आपको पढ़ा रहा हूं, आप लोग पढ़ रहे हैं, भले ही हम आप क्या हो, फिजिकली कनेक्टेड ना हो, ऑफलाइन बैच भले ही ना हो, ऑनलाइन हो, लेकिन मैं क्या दे रहा हूं, ये सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूं, मैं सेवा दे रहा हूं। इसमें इंजीनियर आते हैं, इसमें मास्टर आ जाते हैं। अब देखिए तृतीयक क्षेत्र क्या करता है, तृतीयक क्षेत्र द्वितीयक क्षेत्र को और प्राथमिक क्षेत्र को ये अपनी सर्विस प्रोवाइड कराता है। जरा सोचिए कि प्राइमरी सेक्टर में हमने लकड़ी काटा, लेकिन लकड़ी बहुत भारी भारी है, उसको सर पर तो लेके जाएंगे नहीं। अब हम क्या करेंगे, हम ट्रेन में, ट्रक में, बस में या किसी भी ऑटो वगैरह में उसको ला देंगे। तो मतलब परिवहन, परिवहन का इस्तेमाल, ट्रांसपोर्टेशन का इस्तेमाल हमने किया, ठीक है, ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल किया, तो परिवहन किसमें आ गया, सेवा क्षेत्र में आ गया। अब हमने क्या किया, हमको एक कंपनी बनानी है, उद्योग हमको एक बनाना है दोस्तों, और उद्योग के लिए हमको फंड चाहिए, हमको पैसा चाहिए। हम किसके पास जाएंगे, बैंक के पास जाएंगे लोन लेने। तो बैंकिंग किसमें आ जाएगा, सर्विस सेक्टर में। तो यही बैंकिंग, परिवहन और क्या, संचार, कम्युनिकेशन, एक दूसरे से बात कर रहे हैं, अच्छा ये चीज़ें हैं, वो चीज़ ठीक है।
ये सब सेवा है। क्लियर? ये सारी चीजें दोस्तों, अब अब आप लोग बताइए कि क्या प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र भूल पाएंगे? यस और नो। और एक बार सभी लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, स्क्रीनशॉट लेकर के एक बार रिवाइज कर लेंगे दोस्तों, तो निश्चित रूप से याद हो जाएगा। पूजा चौधरी कुछ कहना चाह रही? हाँ, तो कोई सर नहीं बता रहे हैं, क्या पूछना बताइए। चलिए इंग्लिश में भी आंसर लगाइए, ठीक है, इंग्लिश में कुणाल आंसर लगाते हैं। और गायत्री चौहान, अच्छा आप भी हैं, स्वागत है आपका गायत्री जी। चलिए तो यहाँ पे पूछ रहे हैं जितेंद्र सर। जितेंद्र सर, अब मैं फिर से कह रहा हूँ, जितेंद्र सर बहुत ही अच्छे टीचर, मैं फिर से कह रहा हूँ बहुत अच्छे टीचर, हमारे एक अच्छे मित्र हैं, हमारे सीनियर भी रह चुके हैं, हमारे सीनियर अभी भी हैं। तो अब वो क्या है, अब वो किसी भी कारणवश आप लोगों को नहीं पढ़ा पाएंगे। अब मैं पढ़ाऊंगा, आपको क्या करना है, आपका काम है पढ़ना। क्या है अब आपका काम? आपका काम है दोस्तों, फाइनल गोल आपका है अचीव करना उसको, जो आपने दिमाग में लगाया, सेट किया हुआ कि BSSC Inter Level में हमको एक पोस्ट चाहिए, ठीक है, और उस पोस्ट के लिए क्या करना होगा, हार्ड वर्क करना होगा, पढ़ना होगा, पढ़ाने वाला एक टीचर चाहिए। टीचर कैसा पढ़ाएगा, जब हम पढ़ेंगे तब हमको पता चलेगा, कि पहले से ही पता चल जाएगा। परसेप्शन, धारणा बना के बैठे हुए हैं, धारणा मत बनाइएगा पहली चीज़, ठीक है ना, धारणा मत बनाइएगा किसी के प्रति। सारे टीचर बहुत अच्छे होते हैं, तो धारणा आप मत बनाइए, बस आप पढ़िए और उसके पढ़ने के बाद आप बताइएगा कि जितना क्वेश्चन केपी सर ने कराया, कौशलेंद्र सर ने कराया, क्या वो हमारे समझ में आ गया। और उसके लिए समझ में आने के लिए आप समझने के लिए तैयार होइए, पहले अपने आप को प्रिपेयर करिए, ठीक है। चलिए तो आशा करता हूं कि आपके समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। तो अगला क्वेश्चन है, संसद का स्थायी सदन पूछ रहा है कि संसद का परमानेंट हाउस कौन सा है। The permanent house of the parliament is Lok Sabha, Rajya Sabha, both of the above and none of the above. स्थायी सदन क्या है? स्थायी सदन का मेरा मतलब है, परमानेंट का मतलब क्या है, जो कभी ना खत्म हो। परमानेंट क्या है दोस्तों? परमानेंट वही है ना जो कभी खत्म ना हो, है ना, मतलब कि जो कभी डिसॉल्व ना हो, कभी डिसॉल्व ना हो, कभी भंग ना किया जा सके, भंग ना हो। तो आप लोगों ने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो मैं पढ़ा रहा हूं, पढ़ा दूंगा। देखिए संसद क्या है, संसद पहले पार्लियामेंट समझिए। संसद दोस्तों ये क्या है, केंद्र स्तर पर, केंद्र स्तर पर सेंट्रल लेवल पर क्या है, ये विधायिका है। केंद्र स्तर पर विधायिका का नाम है, ये जो लेजिस्लेटिव बॉडी है, विधायिका का नाम संसद है, पार्लियामेंट है। और इस संसद के तीन अंग हैं। संसद कितने अंग दोस्तों? तीन अंग। देखिए संसद के तीन अंग हैं और ये संसद किनसे किनसे बनकर के बनता है, तो इसमें तीन अंग कौन कौन से हो जाएंगे, Lok Sabha, L S for Lok Sabha, R S मतलब राज्यसभा और पी मतलब प्रेसिडेंट। देखिए संसद तीन अंगों, संसद के जो तीन अंग हैं, तीन बॉडी से मिलकर बनता है, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, ठीक है ना। अब यहां पर आते हैं संसद पर।
मैंने आपको बताया पार्लियामेंट जो है, संसद जो है, इसके तीन बॉडी हैं, है ना, लोकसभा, राज्यसभा एंड राष्ट्रपति। अब यहां पर यह बताइए कि संसद का अंग राष्ट्रपति क्यों बना? आपके दिमाग में आई बात? अगर आई तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आई तो बहुत बुरी बात है। देखिए संसद का अंग है राष्ट्रपति। अब यहां पर तीनों अंगों का मतलब क्या है, हमने बताया या मैंने बताया आप लोगों को क्या कि संसद कानून बनाने वाली संस्था है, कानून बनाने वाली, इसका काम क्या है, इसका लॉ मेकिंग काम है, लॉ बनाने का काम है, कानून बनाने का काम है, कानून बनाने वाली संस्था या इसी को बोलते हैं विधायिका, लेजिस्लेटिव बॉडी, सेंट्रल लेवल पर लेजिस्लेटिव बॉडी है। अब लोकसभा, जैसे मान लीजिए कोई विधेयक आता है ना, कोई विधेयक आता है, बिल इसको बोलते हैं, कोई अगर बिल आया, कोई विधेयक आया, मान लीजिए लोकसभा में आया, अब लोकसभा ने इसको पास कर दिया, क्या कर दिया, इसको पास कर दिया, अब ये राज्यसभा में जाएगा, राज्यसभा ने अगर इसको पास कर दिया तब ये जाएगा राष्ट्रपति के पास, अगर राष्ट्रपति ने अपना इसमें सिग्नेचर कर दिया, हस्ताक्षर दे दिया, यानी अपनी अनुमति दे दी, तो जैसे ही राष्ट्रपति ने अपना साइन किया इस पर दोस्तों, तो ये बिल जो था, विधेयक था, ये अब एक्ट बन जाएगा। क्या बन जाएगा, अब ये एक्ट बन जाएगा, कानून बन जाएगा, अधिनियम बन जाएगा। तो इसलिए संसद के तीन बॉडी हैं, तीनों के अपने अपने रोल हैं, इंपॉर्टेंट रोल हैं। चलिए अब लोकसभा को क्या बोला जाता है, लोकसभा को बोला जाता है सबसे पहले तो निम्न सदन, लोअर हाउस बोला जाता है दोस्तों, निम्न सदन बोला जाता है, ठीक है। इसको प्रतिनिधि सभा, रिप्रेजेंटेटिव हाउस बोलते हैं, प्रतिनिधि सभा बोलते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, इसको प्रथम सदन बोला जाता है, प्रथम सदन बोला जाता है, ठीक है। और राज्यसभा को क्या, तो राज्यसभा को अपर हाउस, उच्च सदन बोला जाता है। क्या बोला जाता है, उच्च सदन बोला जाता है। इसको क्या बोला जाता है दोस्तों, तो स्थायी सदन बोला जाता है। ये स्थायी सदन है, कभी डिसॉल्व नहीं हो सकता। ये लोकसभा क्या है, लोकसभा अस्थायी है, अस्थायी, कभी भी इसको भंग किया जा सकता है राष्ट्रपति के द्वारा। अब यहां पर देखिए राज्यसभा है तो राज्यसभा क्या है दोस्तों, स्थायी सदन है, क्लियर। और क्या है, ये राज्यों वाली सभा है, राज्यों की सभा है, ठीक है ना, राज्यों की सभा है, इन, इन नामों से जाना जाता है। और इसका क्या नाम है, इसका नाम है दूसरा सदन या द्वितीय सदन, दूसरा सदन भी बोला जाता। उच्च सदन पूछा गया सवाल, दूसरा सदन सवाल पूछा गया, स्थायी सदन पूछा गया, मतलब क्या कि भंग नहीं किया जा सकता। तो राज्यसभा क्या हो जाएगा। अगर आप सवाल पूछेगा कि संसद का अस्थायी सदन कौन सा है, परमानेंट हाउस कौन सा है, तो मेरे प्यारे दोस्तों आप लोग क्या बताएंगे, आप लोग बताएंगे क्या, केवल और केवल बी ऑप्शन, यानी क्या, राज्यसभा, अरे काउंसिल ऑफ स्टेट, राज्यसभा हो जाएगा, क्लियर, राज्यसभा। अब देखिए लोकसभा क्या है, लोकसभा का आपने पढ़ा होगा कार्यकाल, सर हमने पढ़ा था, इसका टेन्योर होता है फाइव ईयर का, पांच वर्ष का इसका कार्यकाल होता है, आपने पढ़ा होगा। लेकिन ये भी पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो जान लीजिए कि कार्यकाल पांच वर्ष का भले होता है, लेकिन मंत्रिपरिषद की सलाह पर पी, पी यानी प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति क्या कर सकता है, इसको समय के पहले भंग कर सकता है, समय के पहले डिसॉल्व कर सकता है, भंग कर सकता है, यानी भंग अगर हो सकता है तो ये भैया अस्थायी सदन है। क्या है, अस्थायी सदन है।
क्लियर हुआ? बहुत बढ़िया। अब जैसे इसमें आपने देखा कि लोकसभा कार्यकाल पांच साल, वैसे राज्यसभा कितना कार्यकाल, एक बार तेजी के साथ सभी लोग कमेंट करके बताएंगे, देखना चाहता हूं मैं कितने लोगों को आता है। राज्यसभा का कार्यकाल कितना होता है? B is the right option. Next question, अगला सवाल, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है और आप सभी लोग जो बात आपको लगती है इंपॉर्टेंट, सभी लोग क्या करेंगे, सभी लोग स्क्रीन सेव कर, वो स्क्रीनशॉट लेते जाएंगे। जो मैं समझाता हूं स्क्रीनशॉट लेंगे ना, जब आपका एक पूरा नोट्स बन जाएगा स्क्रीनशॉट से, तब देखिए कितना बेहतरीन तैयारी होगी। चलिए अगला सवाल है, निम्नलिखित कथनों में से कौन असत्य है? यहां पर देखिए असत्य पे मैंने गोला लगा दिया, कौन सा कथन असत्य है, यानी which of the following statement is false या इनकरेक्ट। ठीक है, पहला कथन, लोकसभा को संसद का प्रथम सदन कहा जाता। अब ये हो, अब ये एक तरीके से होमवर्क है आपके लिए, ये क्वेश्चन होमवर्क है क्योंकि अभी मैं भी मैंने समझाया आपको। लोकसभा को संसद का प्रथम सदन कहा जाता है। बी ऑप्शन, राज्यसभा को संसद का द्वितीय सदन कहा जाता है। सी ऑप्शन, राज्यसभा एक अस्थायी सदन है। या डी ऑप्शन, लोकसभा संसद का लोकप्रिय सदन है। और आपसे पूछा गया है कि कौन सा कथन दोस्तों असत्य है, गलत है, उसका चयन कीजिए। बताएं। देखिए कितना बढ़िया, शानदार, मतलब कि जो मैं बता रहा हूं कि आप लोग समझ पा रहे हैं। यूपीएससी लवर भी है इसमें, बहुत बढ़िया, स्वागत है आपका। चलिए तो यहाँ पर देखिए आप लोग समझ पा रहे हैं जो मैं बताना चाह रहा हूँ, जो मैं बता रहा हूँ, आप लोग उसको एकदम अच्छे से समझ पा रहे हैं। ये बहुत अच्छी बात है दोस्तों आप लोगों की, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर आप लोगों ने सी ऑप्शन चुना है, यानी राज्यसभा एक अस्थायी सदन है, ठीक है। राज्यसभा क्या है, टेम्पररी हाउस नहीं है, टेम्पररी हाउस नहीं बल्कि क्या है, परमानेंट हाउस है। क्या है, परमानेंट हाउस है दोस्तों, स्थायी सदन है। और लोकसभा को मैंने बताया क्या, प्रथम सदन, बिल्कुल सही। राज्यसभा को मैंने बताया क्या, द्वितीय सदन, बिल्कुल सही। राज्यसभा अस्थायी गलत। लोकसभा संसद का लोकप्रिय सदन है, ऐसा क्यों? क्या जनता इससे प्यार करती है? मतलब लोकप्रिय सदन कहने का मतलब क्या है यहां पर, क्या मतलब था यहां पर एग्जामिनर का लोकप्रिय कहने से क्या मतलब था? और लोकप्रिय बोला तो लोकसभा को क्यों बोला? क्या राज्यसभा लोकप्रिय नहीं है? लोकसभा को, राज्यसभा को लोग प्यार नहीं करते? देखिए इसलिए लोकसभा जनप्रिय सदन है क्योंकि मेरे साथियों, मेरे भाइयों, आप लोग जानते हैं कि जब जनरल इलेक्शन होता है, जो कि होने वाला है 2024 में, ये जनरल इलेक्शन जो आम चुनाव होता है, दरअसल ये चुनाव होता है लोकसभा का। किसका चुनाव होता है? ये लोकसभा का चुनाव होता है, लोकसभा के सदस्यों का चुनाव होता है। क्लियर? और लोकसभा का जो चुनाव होता है, लोकसभा के सदस्यों का चुनाव होता है, इसमें जनता क्या करती है, हम भारत के लोग क्या करते हैं, जनता सीधे अपने प्रतिनिधि को चुनती है, डायरेक्ट वोट करती है जाके। 18 वर्ष से 18 वर्ष जितने भी 18 वर्ष से 18 वर्ष जितने भी आयु वाले, अधिक आयु वाले हैं, वो सभी मतदाता क्या करते हैं, अपने प्रिय प्रतिनिधि को चुनते हैं, डायरेक्ट वोट करते हैं, डायरेक्ट चुनते हैं, यानी प्रत्यक्ष चुनाव होता है, प्रत्यक्ष डायरेक्ट इलेक्शन होता है, प्रत्यक्ष चुनाव होता है।
प्रत्यक्ष क्या होता है? प्रत्यक्ष चुनाव होता है दोस्तों। और इसलिए चूंकि जनता के द्वारा डायरेक्ट चुने गए हैं ये लोग, मतलब कि हमारे भावना का, हमारी इच्छा को लेकर के वो सदन में गए हैं, हमने उनको सीधे चुना है, इसलिए लोकसभा क्या है, इसे प्रतिनिधि सभा या जनप्रिय सदन बोला जाता है। इसलिए इसके पीछे कारण ये है। तो हम कारणों पर बात करेंगे, हम फैक्ट्स को रटेंगे नहीं, हम कॉन्सेप्ट को एक बार रट लेंगे ना तो फैक्ट तो अपने आप धुआं हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, अगला सवाल आपको ध्यान से पढ़िएगा। क्वेश्चन कह रहा है विधानसभा में निर्वाचित इलेक्टेड होने के लिए न्यूनतम कितनी आयु होनी चाहिए। आप लोगों में से बहुत लोगों का सपना होगा, मुझे पता है कि भविष्य में हम क्या करेंगे ना, पहले हम नौकरी ले लें, उसके बाद हम विधायक बनेंगे, हम चुनाव लड़ेंगे। और अब मुझे जानकर बहुत खुशी होती है कि महिलाएं इस क्षेत्र में आगे आ गई हैं। आपने देखा कि एक तिहाई जो सीट रिजर्व की गई है अभी नहीं देखा तो मैं दिखा दूंगा आप लोगों को, ठीक है। तो अब महिलाओं की संख्या बढ़ रही है, महिलाएं भी सोचती हैं हम विधायक बने, हम सांसद बने, हम अपने लोगों के लिए कल्याण करें, अपने लोगों का कुछ काम करें, अपने समाज के लिए कुछ काम करें दोस्तों। तो अगर सपना है तो सबसे पहली चीज़ है योग्यता, एलिजिबिलिटी। अगर आप विधायक बनना बनना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको पता होनी चाहिए कि योग्यता क्या है। तो दो तीन योग्यता है वो जान लीजिए, और उन्हीं दो तीन योग्यता में एक योग्यता है कि न्यूनतम आयु, मिनिमम एज आपकी कितनी होनी चाहिए। और आप लोगों में से 170 लोगों ने बताया है, जबरदस्त करके कमेंट, जबरदस्त कमेंट बताया आप लोगों ने दोस्तों कि ये योग्यता क्या है दोस्तों, कि विधायक होने के लिए सर जी, विधायक बनने के लिए हमको कितना चाहिए, तो 25 वर्ष मिनिमम होना चाहिए, अठारह नहीं 25 वर्ष। अगर आपको विधायक बनना है, न्यूनतम आयु मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए, तो भैया मिनिमम एज होनी चाहिए 25 इयर्स। और ये केवल विधायक के लिए नहीं, लोकसभा का अगर सदस्य बनना है ना, लोकसभा का अगर मेंबर बनना है ना, तब भी आपको मिनिमम एज 25 इयर्स होनी चाहिए। कितनी? 25 इयर्स। और क्या होना चाहिए? और होना चाहिए भारत का नागरिक, क्या होना चाहिए? सिटीजन होना चाहिए, नागरिक होना चाहिए दोस्तों, भारत का नागरिक होना चाहिए। क्लियर हुआ? तो ये सारी चीजें हैं दोस्तों। लोकसभा और विधानसभा सेम है, जैसे केंद्र स्तर पर आप देखते हैं ना लोकसभा, वैसे ही राज्य विधानमंडल में विधानसभा का रोल होता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, 25 वर्ष। अगला सवाल, भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक किस संबंध में होती है? बताइए जरा। तो संयुक्त बैठक, joint sitting, in which connection is a joint sitting is both of both houses of Indian parliament held. यानी कि जो ज्वाइंट सिटिंग होती है, ज्वाइंट सिटिंग होती है, ज्वाइंट सेशन होता है, वो किस संबंध में होता है, किस विधेयक को लेकर के होता है? कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल, संविधान संशोधन विधेयक, फाइनेंशियल बिल, वित्त विधेयक, जनरल बिल, या इसी को ऑर्डिनरी बिल भी बोलते हैं, साधारण विधेयक, या फिर भारत के उपराष्ट्रपति का जब निर्वाचन होता है उसमें।
भाई वाह गजब आप लोगों ने कमेंट किया। पिछले क्वेश्चन पर आपको मैं बताऊं सात सौ इक्यावन लोगों ने कमेंट किया था पिछले क्वेश्चन पर। इस क्वेश्चन पर देखना कितने लोग करते हैं। तो शिखा जी, शशिकांत सिंह, चलिए शशिकांत सिंह, श्वेता सिंह सी ऑप्शन बता रही है साधारण विधेयक पर। बहुत बढ़िया, जबरदस्त, बेहतरीन, शानदार, जिंदाबाद। देखिए संयुक्त बैठक क्या, संयुक्त बैठक का मतलब, संयुक्त बैठक का मतलब है कि दो लोग बैठेंगे या दो से अधिक लोग बैठेंगे। संयुक्त बैठक का मतलब है दोस्तों कि जो लोकसभा और राज्यसभा अलग-अलग बैठक होती है ना, अलग-अलग कमरे में बैठक होती है, तो अगर साधारण विधेयक के किसी मुद्दे पर, जैसे मान लीजिए कि ये बिल है, ऑर्डिनरी बिल या सिंपल बिल है, इसमें बहुत सारी बातें लिखी गई हैं और किसी दो तीन बातों पर लोकसभा और राज्यसभा में झड़प हो जाएगी, भाई हम ये नहीं मानेंगे, कह रहा हम ये नहीं मानेंगे, हम तुम्हारी बात नहीं मानेंगे, तुम हमारी बात नहीं मान रहे हो, चलो लड़ाई विवाद की स्थिति हो जाए, तो ऐसी स्थिति पर केवल और केवल लेकिन ऑर्डिनरी बिल, साधारण विधेयक पर केवल, ठीक है, साधारण विधेयक पर जब दोनों में विवाद की स्थिति हो, लोकसभा राज्यसभा में विवाद की स्थिति हो, तब कौन आता है बीच में? बीच में आते हैं हमारे राष्ट्रपति, महामहिम आते हैं बीच में, राष्ट्रपति महोदय आते हैं, कहते हैं ऐसा दोनों लोग आओ बैठो साथ में, साथ में राष्ट्रपति बुलाता है, कॉल ऑफ, राष्ट्रपति बुलाता है क्या? ये भी सवाल पूछा गया, संयुक्त बैठक को बुलाता कौन है? तो राष्ट्रपति बुलाएगा साथियों, राष्ट्रपति बुलाएगा। चलिए बुला दिया, एक ही सदन में सब लोग बैठ गए, ठीक है। अब ये बारी है कि जब लोकसभा की बैठक होती तो उसकी अध्यक्षता प्रिसाइड ओवर कौन करता था? लोकसभा का स्पीकर करता था। राज्यसभा की जब बैठक होती थी तो उसको प्रिसाइड ओवर कौन करता था? वाइस प्रेसिडेंट, सभापति, पदेन सभापति होता है ना, एक्स ऑफिसर चेयरमैन। तो यहां पर देखिए राष्ट्रपति क्या करता है, बुलाता है, लेकिन अगर प्रिसाइड ओवर की बात किया जाए कि भैया इसकी अध्यक्षता कौन करेगा, तो अध्यक्षता करता है लोकसभा का स्पीकर, स्पीकर ऑफ लोकसभा, लोकसभा का अध्यक्ष करता है। मान लीजिए लोकसभा का अध्यक्ष नहीं है, तब कौन करेगा? लोकसभा का अध्यक्ष अगर नहीं है तो क्या करेगा, लोकसभा का उपाध्यक्ष रहेगा ना, ये करेगा। मान लीजिए यह भी चला गया छुट्टी पर, लोकसभा का उपाध्यक्ष भी नहीं है, तब कौन करेगा? तब भैया राज्यसभा का सभापति नहीं, वाइस प्रेसिडेंट नहीं करेगा, कभी मत लगाइएगा टिक। तो सभापति, राज्यसभा का उपसभापति करेगा। क्या करेगा? उपसभापति करता है। ज्वाइंट सिटिंग के, ज्वाइंट सिटिंग के बारे में किसमें जानकारी है, तो ये आर्टिकल हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है 108, आर्टिकल 108 अनुच्छेद 108 में संयुक्त बैठक के बारे में प्रोविजन है। संयुक्त बैठक किस संदर्भ में हो सकती है, तो केवल और केवल साधारण विधेयकों पर हो सकती है। देखिए एक चीज मैं बताता हूं, भले ही ये होती है, ज्वाइंट सिटिंग होता है, लेकिन जीतता कौन है? आपको क्या लगता है कि अगर इन दोनों में बैठक सामान हो गई तो कौन जीतेगा? क्या लगता है आपको? कमेंट करके बताइए, कौन जीतेगा, लोकसभा जीतेगा या राज्यसभा जीतेगा? नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है दोस्तों कि संसद का स्थायी सदन है, ये तो सवाल हो चुका है शायद, हाँ क्वेश्चन हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थशास्त्र किसका अध्ययन है? Economics is the study of, यानी इकोनॉमिक्स। अब देखिए यहाँ पे अर्थव्यवस्था मैंने नहीं बोला, अर्थव्यवस्था और अर्थशास्त्र में दोस्तों बहुत डिफरेंस है। यहाँ पर मैंने किस, क्या क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, एग्जामिनर पूछ रहा है कि इकोनॉमिक्स किसका स्टडी है, इकोनॉमिक्स किसका स्टडी अध्ययन है, ठीक है ना, ये सवाल पूछ रहा है। और एक बार सभी लोग जवाब देंगे, राज्यसभा जीतेगा ब्यूटी कश्मीर या नहीं राज्यसभा जीतेगा? राज्यसभा कैसे जीतेगा? अच्छा चलिए एक बात बताइए, ज्वाइंट सिटिंग में, अच्छा ये बताइए कि लोकसभा में मेंबर की संख्या ज़्यादा है या राज्यसभा में ज़्यादा है? भाई लोकसभा में मेंबर्स की संख्या ज़्यादा है या राज्यसभा में है? नंबर ऑफ मेंबर्स इसमें ज़्यादा रहेंगे? ऑब्वियस सी बात है, लोकसभा में 550 मेंबर्स, 550 सदस्य लोकसभा में और 250 सदस्य राज्यसभा में। और जब वोटिंग होगी, ज्वाइंट सिटिंग में वोटिंग तो होगी ना, अगर वोटिंग होगी तो जीतेगा कौन? जीतेगा वही जो लोकसभा चाहता है वही होगा कुल मिला के। ये तो बात है बस ज्वाइंट सिटिंग की, जीतेगा वही लोकसभा। लोकसभा क्यों जितवाया जाता है? क्योंकि लोकसभा ना जनता की सभा है, जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों की सभा है, इसलिए लोकसभा जीतती। अपना लोकसभा नहीं, राज्यसभा भी अपना है, वो परा, वो पड़ोसी का नहीं है राज्यसभा, राज्यसभा भी अपना है, लोकसभा भी अपना, राज्यसभा भी अपना, ठीक है। चलिए, तो अर्थशास्त्र किसका अध्ययन है भैया? तो पैसे कैसे कमाएं। हाँ, कई लोगों को ये लग रहा होगा कि हाँ सर बस पैसे कैसे कमाएं यही तो है अर्थशास्त्र, ये लग रहा है। चलिए, व्यक्तिगत वित्त का प्रबंधन कैसे करें, कैसे फंड का प्रबंधन मैनेजमेंट करें हम। चलिए, कुछ लोगों को लग रहा है समाज में असीमित आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए दुर्लभ संसाधनों को कैसे। अच्छा एक चीज बताइए, अगर मैं आपसे कहूं रिसोर्सेज के बारे में, अगर मैं कहूं रिसोर्सेज तो एक चीज बताइए, लिमिटेड है या अनलिमिटेड है? ये लिमिटेड है या अनलिमिटेड है, सीमित है या असीमित है? तो सभी लोग कमेंट करके बताइए मुझे कि अगर मैं आपसे पूछूं कि संसाधन जो है ना, जो प्रकृति ने हमको दिया है, अब ये बताइए पेट्रोल क्यों महंगा हो रहा है? आपको कई लोग सोच रहे होंगे सर सरकार चाह रही है इसलिए महंगा हो रहा है। नहीं, गलत जवाब। अगर मैं कहूं कोयला क्यों महंगा हो रहा है, मिट्टी का तेल क्यों बंद कर दिया गया, क्यों एलईडी लाइट ला रही है गवर्नमेंट, क्यों? कभी सोचा है? अगर सोचा है तो बहुत अच्छी बात है। देखिए अगर मैं कहूं पेट्रोल दिन ब दिन महंगा होता जा रहा है, बैटरी वाली गाड़ियां आती जा रही हैं, तो सरकार के इसके पीछे उद्देश्य क्या है? उद्देश्य ये है कि जो हमारे रिसोर्सेज है ना बहुत लिमिटेड है। क्या है? लिमिटेड है, सीमित है। अगर हम, हमारी जनसंख्या बढ़ती जा रही है, अब हमारी जनसंख्या दोस्तों क्या हो रही है? बढ़ रही है। जनसंख्या बढ़ रही है तो भैया बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा ना। माल्थस था एक, माल्थस ने कहा ऐसा, माल्थस ने कहा ऐसा ना बबुआ, बहुत ज़्यादा जनसंख्या मत फैलाओ, नहीं तो क्या होगा, नहीं तो भूखे मर जाएंगे सब लोग। ठीक, अब उसके बारे में बाद में क्वेश्चन आएगा तो जिक्र होगा माल्थस का भी। देखिए पेट्रोल जो है ना सीमित, मतलब संसाधन सीमित, संसाधन लिमिटेड है। अब ये बताइए हमारी लालच।
हमारा हमारा वांट्स जो है, लोगों की इच्छाएं, इच्छाएं तो असीमित हैं। आज मोटरसाइकिल आ जाए, अरे नहीं कल कार आ जाए, कल वो अल्टो ही आ जाए, अल्टो आ गई, अब क्या आ जाए, अब एक बड़ी स्कॉर्पियो काली, इसमें कालीन भैया चलते थे मिर्जापुर वेब सीरीज हमने देखा, मुन्ना भैया गजब थार हिलाता था, तो वो आ जाए। मतलब हमारी इच्छाएं क्या होती हैं, इच्छाएं हमारी कभी कम नहीं होती, बढ़ती जाती हैं। तो अर्थशास्त्र समझाता है, इकोनॉमिक्स समझाता है आपको कि कैसे लिमिटेड रिसोर्सेज का इस प्रकार उपयोग करो कि आपके अनलिमिटेड वांट्स क्या हो जाएं, पूरे हो जाएं, लोगों की ज़रूरतें पूरी हो जाएं। और महात्मा गांधी का कथन मुझे याद आ जाता है दोस्तों कि महात्मा गांधी ने कहा था, आजकल तो महात्मा गांधी खूब रील भी आ रहा है, तो देखा होगा आप लोगों ने, मीम बनाया जा रहा है। तो महात्मा गांधी का जो है, महात्मा गांधी कथन था कि प्रकृति के पास वो सारी चीज़ें हैं, नेचर के पास वो सारी चीज़ें हैं, हमारी ज़रूरतें जितनी हैं, हमारी नीड्स जो हैं, हमारी नीड्स जितनी है ना, ज़रूरतें जितनी हैं, ज़रूरतों को पूरा करने के लिए प्रकृति के पास सारी चीज़ें हैं। लेकिन अगर हमारी लालच की बात करें, ग्रीड की बात करें, लालच, तो लालच को पूरा करने के लिए कुछ भी नहीं है। महात्मा गांधी कोट है, क्लियर। हमारी रोजाना एक नई आशा होती है, आशा नहीं होती वो लालच होती है। आशा नाम झूठे ही दे दे रहे हैं उसको आप लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन। तो इसका क्या हो जाएगा, इकोनॉमिक्स हमें समझाता है, इकोनॉमिक्स हमें सिखाता है कि कैसे लिमिटेड रिसोर्सेज का उपयोग करें, कितना स्किलफुल तरीके से करें कि हमारी जो अनलिमिटेड वांट्स हैं, अनलिमिटेड नीड्स हैं, वो पूरा हो पाए। दुर्लभ संसाधनों कैसे आवंटित करें कि समाज के सीमित आवश्यकताओं को पूरा किया जा सके। इसी का अध्ययन क्या है, इकोनॉमिक्स कहलाता है, आसान तरीके से, बिल्कुल क्लियर हो गया। नेक्स्ट, अगला सवाल। अब देखिए, शून्य अंश अक्षांश तथा शून्य अंश देशांतर अवस्थित है कहां पर? Zero degree latitude and zero degree longitude are located, कहां पर लोकेटेड है? अटलांटिक ओशन में, आर्कटिक ओशन में, हिंद, सॉरी इंडियन ओशन में, या फिर पैसिफिक ओशन में? क्या आंसर हो जाएगा सभी लोग बताएंगे। और जितने भी साथियों को लगता है कि हाँ सेशन को लाइक करना भूल गए क्या, तो लाइक भी करते हुए चलेंगे सेशन को दोस्तों। सभी लोग सेशन को लाइक करते हुए चलेंगे। जितने लोगों को लग रहा है कि हाँ लाइक करना भूल गए हैं, पढ़ने में इतना बिजी हो गए हैं। चलिए म्यूजिक के क्लास गौनई सुना दें क्या आप लोगों को हम, बताइए, पढ़ लीजिए फिर गौनई भी हो जाएगा ना। ढोल मजीरा ताशा लाएंगे एक दिन, यहीं बैठ के खूब गौनई खेलेंगे। जब आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा ना, खूब गौनई गौनई खेलेंगे हम लोग, ठीक है ना। चलिए अब ये आंसर बताएं, बी ऑप्शन बता रहे हैं यहाँ पर पूजा कुमारी जी, उजाला, मिल्की, शमशाद जी हैं, अच्छे हैं, खुशबू, पल्लवी, बबलू, शिल्पा, भरत, गणेश, बहुत बढ़िया, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद, बेहतरीन, सुमित जी।
बहुत ही जबरदस्त आंसर आ रहा है दोस्तों, सबका आंसर आ रहा है। मुझे तो यही खुशी हो जाती है जब सब लोग आंसर करते हैं ना, तो मुझे वही बहुत खुश हो जाता हूं मैं <laughs> कि सब आंसर कर रहे हैं, सब अवेयर हैं क्लास को लेकर के। बहुत बढ़िया। तो देखिए शून्य अंश अक्षांश शून्य अंश देशांतर अवस्थित है, मतलब क्या? आपने देखा होगा हमारी जो प्यारी पृथ्वी है ना, हमारी प्यारी पृथ्वी देखिए, हमारी प्यारी पृथ्वी दोस्तों कुछ काल्पनिक रेखाएं खींची गई हैं हमारी प्यारी पृथ्वी पर। क्या? कुछ काल्पनिक रेखाएं खींची गई हैं। जैसे एक काल्पनिक रेखा आपकी ये है ऐसे, इसका नाम सब लोग जानते होंगे, जीरो डिग्री ये लैटिट्यूड है, यानी जीरो डिग्री अक्षांश रेखा है। क्या है? जीरो डिग्री लैटिट्यूड लाइन अक्षांश रेखा। इसी को क्या बोलते हैं? इसी को बोलते हैं विषुवत रेखा। इसी क्या बोलते हैं? इसी को विषुवत रेखा बोलते हैं। इसी को भूमध्य रेखा बोलते हैं, या इंग्लिश में इक्वेटर बोला जाता है। अब इक्वेटर क्या करता है? इक्वेटर पृथ्वी को दो बराबर भागों में डिवाइड कर दिया, दो बराबर भागों में। यह है उत्तरी अक्षांश, उत्तरी गोलार्ध हो जाएगा, अक्षांश नहीं, उत्तरी गोलार्ध नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, एंड ये हो जाएगा दक्षिणी गोलार्ध सदर्न हेमिस्फीयर, ठीक है ना, दक्षिणी गोलार्ध। अब देखिए इक्वेटर ने क्या किया, पृथ्वी को दो बराबर भागों में डिवाइड कर दिया। ऐसे ही जितनी भी ये रेखाएं होती हैं, ऐसे ये कर्क रेखा होती है, कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा, उत्तरी अक्षांश रेखा को ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा कहा जाता है। और इसी प्रकार से एक और होती है यहाँ पे लाइन साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी, दक्षिणी अक्षांश रेखा, और इसको क्या बोलते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, मकर रेखा बोला जाता है। और कुछ रेखाएं दोस्तों कैसी होती हैं, कुछ रेखाएं ऐसे उत्तर, देखिए ये, ये क्या कर रही है, अभी कुछ रेखाएं होती हैं जो उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने का कार्य करती हैं, ऐसे होती है। इनको क्या बोलते हैं, इनको लॉन्गिट्यूड देशांतर रेखाएं बोला जाता है। अब आपसे कह रहा है ये जो जीरो डिग्री है, जीरो डिग्री लॉन्गी लैटिट्यूड एंड ये जो जीरो डिग्री, ये जीरो डिग्री, अ, लॉन्गिट्यूड है, ये एक दूसरे के साथ कहाँ मिलती हैं। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर मिल रही है ना, यहाँ पर। अब वही पूछ रहा है कि यह किस सागर में स्थित है। इतना देखिए बढ़िया सवाल पूछा, किस सागर में। तो दोस्तों ये हो जाएगा कहाँ पर, तो ये हो जाएगा अटलांटिक ओशन, बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन। क्या हो जाएगा, अटलांटिक महासागर में। कहाँ पर, अटलांटिक महासागर में स्थित है दोस्तों गिनी की खाड़ी, गल्फ ऑफ गिनी, गिनी की खाड़ी, और गिनी की खाड़ी का किसकी है, अफ्रीका महाद्वीप की, अफ्रीका कंटिनेंट। यहां पर आप लोग इमेज में देख भी सकते हो कि ये है अफ्रीका कंटिनेंट दोस्तों। ये आ रही है जीरो डिग्री, क्या जीरो डिग्री जो है आपकी लॉन्गिट्यूड देशांतर रेखा, जिसको आप बोलते हैं जीएमटी, ग्रीनविच मीन टाइम, या इसी को बोला जाता है प्राइम मेरिडियन, प्रधान मध्याह्न रेखा भी इसको बोला जाता है। और सारे पूरे विश्व में यही वो रेखा है दोस्तों जिससे क्या होता है, जिससे सब लोग अपना अपना स्टैंडर्ड टाइम फिक्स करते हैं, अपना अपना टाइम जोन फिक्स करते हैं, भारत भी करता है। अब देखिए जीरो डिग्री, और ये है जीरो डिग्री क्या ये जीरो डिग्री है लैटिट्यूड, भूमध्य रेखा एक दूसरे को कहां पर काट रही है, तो ये कौन सा सागर है, ये सागर है अटलांटिक ओशन, ये हो जाएगा पैसिफिक ओशन और ये पूरा हो जाएगा इंडियन ओशन। हमारा प्यारा भारत यहाँ पर है, ठीक है ना। इंडियन ओशन है, अटलांटिक ओशन है, पैसिफिक ओशन है एंड पैसिफिक ओशन उस तरफ भी, लेकिन यहाँ पर अटलांटिक ओशन। आपसे सिर्फ महासागर पूछ रहा था, अगर खाड़ी पूछेगा तो लगाएंगे गिनी की खाड़ी, गल्फ ऑफ गिनी, गिनी की खाड़ी। अगर आपसे पूछेगा कौन सा महाद्वीप, तब आप लोग लगाएंगे दोस्तों अफ्रीका कंटिनेंट। क्या लगाएंगे? Africa continent. नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। क्लियर है, समझ में आया सबके? समझ में आया है एक बार तो तेजी के साथ सभी लोग बताएंगे हाँ सर आ गया समझ में। हिंदी में बताइए, हिंदी हम ना बता रहे हैं, अटलांटिक को अटलांटिक बोलते हैं, अटलांटा नहीं बोलते। अटलांटिक को अटलांटिक बोलते हैं हिंदी में भी, इंग्लिश में भी, है ना। प्रशांत को पैसिफिक बोलते हैं, इंडियन ओशन को हिंद महासागर बोलते हैं। भाई हिंदी का तो मैं बहुत बड़ा समर्थक हूं, हमारी भाषा है, मातृभाषा हमारी हिंदी है, तो हिंदी बहुत बड़ा समर्थक। कैसे आप समझ गए? ऐसे समझ गए क्या आप लोग हैं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल। सन अठारह सौ सड़सठ अड़सठ में भारत में प्रति व्यक्ति आय बीस रुपए थी। अब बताइए ये किसने बताया? पहली बार किसके द्वारा निर्धारित किया गया? यानी इन 1867-68 the per capita income in India was rupees 20, which was the first determination. यानी जो डिटर्मिनेशन था ये किसका था? M G Ranade, sir W Hunter, Hunter, R C Dutt या फिर दादा भाई नौरोजी। क्या आंसर हो जाएगा सभी लोग बताए। दादाजी ने। इसके आपके दादाजी ना मेरे दादाजी, किसके दादाजी कह रहे? दादाजी। अरे किसके दादाजी भाई? अच्छा दादा भाई नौरोजी कह रहे हैं क्या? तो ऐसे बताइए ना, दादा कह रहे हैं, दादा भी कह रहे हैं, भाई भी कह रहे हैं। <laughs> क्या गजब नाम है, दादा भी हैं भाई भी हैं, हैं? जरा आपने कभी गौर किया, दादा और भाई। चलिए खैर, Dada Bhai Naoroji grand old man of India, इन्होंने क्या किया, इन्होंने बुक पब्लिश की और उस बुक का नाम था क्या दोस्तों? Poverty and un British rule in India. Poverty and un British rule in India, ये पुस्तक क्या किया, ये पुस्तक इन्होंने पब्लिश की और कब की, 1867-68 में पब्लिश की। और इसी बुक में उन्होंने सबसे पहले भारत का नेशनल इनकम क्या किया, अनुमान लगाया नेशनल इनकम का, राष्ट्रीय आय का। इसी बुक में उन्होंने बताया पीसीआई के बारे में, पर कैपिटा इनकम कितना, तो उस समय 20 रुपए थी। इसी बुक में उन्होंने एक थ्योरी दिया जो पूछा गया है, ड्रेन थ्योरी। क्या नाम है? ड्रेन थ्योरी। बुक का नाम याद रखेंगे, poverty and un British rule India in India. Drain theory मतलब धन का बहिर्गमन सिद्धांत इन्होंने दिया दोस्तों। इन्होंने बताया दादा भाई नौरोजी ने कि कैसे अंग्रेज हमको खोखला कर रहे हैं, कैसे अंग्रेज सोने की चिड़िया को लूट रहे हैं। ये मैं जरूर बताऊंगा कैसे, जब मैं पढ़ाऊंगा इकोनॉमिक्स, ठीक है। चलिए।
रिद्धि बैच में पढ़े थे, अच्छा पढ़ाते हैं, अच्छा धन्यवाद, रिद्धि बैच में पढ़े थे आप, चलिए बढ़िया है। अगर रिद्धि बैच में आप लोग पढ़े थे तो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल, अगला सवाल क्या है? अगला सवाल है, भारत के संविधान की कई विशेषताओं को विभिन्न स्रोतों से उधार लिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा इस संदर्भ में सही मिलान नहीं है? देखिए कौन सा मिलान सही नहीं है, मैच सही नहीं है, मैच गलत है। ए, भारत सरकार अधिनियम 1935 से संघीय योजना, फेडरल सिस्टम, फेडरल प्लानिंग कहां से, कहां से? 1935 के एक्ट से। ब्रिटिश संविधान से समवर्ती सूची, कंकरेंट लिस्ट, अमेरिकी संविधान से मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट, जापानी संविधान से, जापान संविधान से कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया यानी procedure established by law, procedure established by law. कानून को बोलना है तो कानून बोलने में अच्छा है, लेकिन लॉ बोलना है तो लॉ। अब लॉ मतलब क्या लॉ? तो लॉ मतलब कानून। देखिए जापानी संविधान मतलब कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया, बिल्कुल सही है। रूल ऑफ लॉ एक आता है, रूल ऑफ लॉ ये कहां से लिया गया है? तो rule of law plus parliamentary system, ये सारी चीजें यूके यानी यूनाइटेड किंगडम, उत्तराखंड में समझ लीजिएगा, यूनाइटेड किंगडम यानी ग्रेट ब्रिटेन से लिया गया है। चाहे हम बात करें विधि का शासन या हम बात करें संसदीय व्यवस्था, ये सारी चीजें क्लियर। लेकिन अगर कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया की बात करेंगे तो ये जापान के कॉन्स्टिट्यूशन बिल्कुल सही बात है। अमेरिकी कॉन्स्टिट्यूशन से मौलिक अधिकार, साथ ही साथ प्रस्तावना यानी प्रियम्बल, साथ ही साथ उपराष्ट्रपति का पद, ये सारी बातें लिए गए कहां से? तो अमेरिका से। स्वतंत्र न्यायपालिका कहां से? अमेरिका से। ब्रिटिश ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन यानी ब्रिटेन के कॉन्स्टिट्यूशन से यानी यूके कॉन्स्टिट्यूशन क्या, तो मैंने बता दिया। लेकिन समवर्ती सूची कंकरेंट लिस्ट दोस्तों यहां से नहीं लिया गया है, बल्कि ये लिया गया है ऑस्ट्रेलिया के कॉन्स्टिट्यूशन से। कहां से? ऑस्ट्रेलिया के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है दोस्तों। क्या? Concurrent list. बाकी 1945 की बात करें, संघीय योजना बिल्कुल सही है, तो बी ऑप्शन आपका सही नहीं होगा। अब आप लोग जरा बताइए कमेंट करके कि कंकरेंट लिस्ट है क्या, कमेंट करके सभी लोग बताइएगा। और एक बार आप लोगों से बातचीत हो जाए, मैं देखना चाहता हूं कितने लोग हैं। तो अंजलि जी हैं, सुद-, सुदूस, अनीता, ज्योति, पूजा, मनीषा, दीपक, खुशबू, संजीत हैं, श्याम, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, गौरी हैं, पूजा जी हैं, चले बबीता जी, सभी लोग हैं, आयशा, दीपक, परवीन, रेणुका, मिस क्या है, मिस डॉली हैं, ब्यूटी डॉल हैं, अच्छा ब्यूटी गुड़िया भी हमारे साथ हैं दोस्तों। तो खुशबू हैं, श्याम हैं, मोहम्मद मनोज जी हैं, यास्मीन, दिव्यांशु, सभी लोग हैं। देखिए तो आप लोगों से मैं बताना चाहता हूं, यहाँ पे देखिए कुछ लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? विनायक 4.0 बैच से जुड़ने के लिए कूपन कोड Y728। दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा बस, क्या तो याद रखना है, अगर आपको अगर, अगर लेना है बैच, जुड़ना है केपी सर से, कैसे पढ़ें जीके जीएस, और जीके जीएस को हल्के मत लीजिएगा, 50 नंबर का आएगा आपका, 50 क्वेश्चन। और मैंने, मैं आने से पहले, आपको पढ़ाने से पहले मैंने एक आगाज़ किया, क्या जीके जीएस का कैप्सूल मैंने आपके पहले दिया। सबसे पहले मैंने दिया कि कम से कम हमारे सभी स्टूडेंट्स को ये लगना चाहिए ना कि केपी सर हैं तो क्या हैं ये, पहले उनके बारे में जाने थोड़ा बहुत। तो कैप्सूल आपको दे दिया गया दोस्तों, जाकर के आप एप्लीकेशन पे कैप्सूल इस तरह डाउनलोड कर सकते हैं। कितना है? 139 पेज का है, 139 पेज का है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको मिल जाएगा। बिल्कुल फ्री मैंने इसको किया है। क्या किया है? बिल्कुल फ्री किया है। लेकिन अगर आप पेड बैच से जुड़ना चाहते हैं, पेड बैच से जुड़ना चाहते हैं दोस्तों, तो आपको कूपन कोड ये आपके क्या है, तो कूपन कोड दरअसल आपके फेवरेट टीचर्स का होता है वाई सेवन टू एट। आपको इस पर मिलेगा मैक्सिमम फीस डिस्काउंट, साथ ही साथ मिलेगा best mentorship by KP sir, यानी मेरे द्वारा बेस्ट मेंटोरशिप, ठीक है ना। तो वाई सात सौ अट्ठाईस इसमें आपको मैक्सिमम फीस डिस्काउंट भी मिलता है और मेरा गाइडेंस भी प्रॉपर मिलेगा आपको जब तक आप सफल नहीं हो जाते हैं। निश्चित रूप से सफल करवा के ही मानूंगा मैं। तो चलिए कैसे आप बैच को परचेस कर सकते हैं और ये बैच आपका स्टार्ट होने वाला है दोस्तों। तो एक चीज़ मैं एक थोड़ा सा हल्का सा मैं बता देता हूँ आपको बहुत ही कम समय में, उसके बाद आते हैं वापस। तो देखिए जब आप जाएंगे गूगल में, गूगल में डालेंगे अड्डा टू फोर सेवन, अड्डा पूरा प्रोसेस आपको पता है, मुझे पता है कि आपको पता है, लेकिन मैं बताना मेरा फर्ज है। अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन में आप जाएंगे तो यहाँ पे ऐसे वेबसाइट खुल जाएगी, करेंगे क्लिक। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपके मोबाइल में दिखेगा स्टेट एग्जाम्स का। देखिए स्टेट एग्जाम्स का एक ऑप्शन दिखेगा, स्टेट एग्जाम्स पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही स्टेट एग्जाम्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे शिक्षक भर्ती Bihar, Bihar से रिलेटेड सारी वैकेंसीज, यहाँ पे आप आएंगे तो ऐसे थोड़ा सा देखेंगे आगे तो लिखा रहेगा BSSC inter level, BSSC inter level लिखा है, इस पर करिए क्लिक। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा Bihar 4.0 बैच, जो कि स्टार्ट हो रहा है 16 दिसंबर से। 16 दिसंबर से आपका बैच हो रहा है BSSC Inter Level, ठीक है। यहाँ पे मेरी पिक भी बनी हुई, फोटो भी लगी हुई, करेंगे क्लिक। जैसे क्लिक करेंगे, जुड़ना चाहते हैं इस बैच से तो चलिए बाय now पर करेंगे क्लिक। बाय now पे क्लिक करेंगे तो अवेलेबल ऑफर से ऐसे पूरा पेज खुलेगा, जहां से पूछेगा enter coupon code. Enter coupon code में जा करके अपना कूपन कोड लगाना है, अपना फेवरेट कूपन कोड। आपकी सफलता कूपन कोड क्या है तो वाई सात सौ अट्ठाईस। यहाँ पे मैंने लिख दिया वाई सेवन टू एट, कर दिया अप्लाई। जैसे अप्लाई करेंगे तो फीस हो जाएगी मिनिमम कितनी, तो फीस भैया हो गई आपकी कितनी, नौ सौ उन्नीस रुपये मात्र। लेकिन अगर आप जुड़ना चाह एप्लीकेशन से अगर आप क्लास लेंगे, एप्लीकेशन दोस्तों क्लास लेते हैं अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन के ऐप से, अड्डा टू फोर सेवन के official ऐप से अगर ये क्लास लेते हैं तो ये आपको मिलेगी केवल आठ सौ अस्सी रुपये में। कब? जब आप कूपन कोड लगाएंगे वाई सेवन टू एट। तो कूपन कोड नहीं भूलना है। कूपन कोड क्या है, तो कूपन कोड आपका यही है दोस्तों वाई सात सौ अट्ठाईस। या अगर आपको कोई बुक लेना है, कोई भी किट लेना है, बुक वगैरह का लेना, जीएस वगैरह का, तो आप Y seven two eight last में यस लगाएंगे। किसके लिए? बुक के लिए, टेस्ट सीरीज़ के लिए। अगर टेस्ट सीरीज़ नहीं लगा रहे हैं और आप लंबे समय से पढ़ रहे हैं तो भैया टेस्ट सीरीज़ जरूर लगाइए, पचास सौ रुपये कुछ मायने नहीं रखते हैं। अभी जाइए और test series Y seven two eight yes coupon code का इस्तेमाल करके टेस्ट सीरीज आप लोग ले सकते हैं। तो ये पूरा मेथड है। अब देखिए आगे क्या करना है, आगे आपको कंटिन्यू करना है। जब कंटिन्यू करेंगे तो आपका डिटेल खुल जाएगा, फुल पूरा नाम, फोन नंबर, ईमेल आईडी तीनों मेंशन करेंगे, फिर कंटिन्यू करेंगे तो आ जाएगा फीस पेमेंट का ऑप्शन, यानी यूपीआई का ऑप्शन। यूपीआई पे अगर आप चलाते हैं, यूपीआई क्लिक करेंगे तो गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, ये सारे ऑप्शंस खुल जाएंगे। गूगल पे मान लीजिए आप चलाते हैं, गूगल पे क्लिक करेंगे, पे नाउ पर कर देंगे तो इस बैच से आप जुड़ जाएंगे। जैसे ही आप ऐप इंस्टॉल करेंगे तो आपने आपको दिखेगा कि ये बैच आपने विनायक फोर पॉइंट बैच आपने खरीदा हुआ है और तुरंत जुड़िए, पढ़िए, मज़ेदार तरीके से बिल्कुल पढ़ाई होगी, शानदार नोट्स प्रिपेयर करवाऊंगा और एकदम सारे क्वेश्चंस उसी नोट से आएंगे। निश्चित रूप से सफलता मिलेगी नोट से, लिखने से, मेहनत करने से। अगर आप लोग मेहनत करने के लिए तैयार हैं तो जरूर हमारे साथ जुड़ें विनायक बैच के साथ। Thank you so much, दीजिए मुझे इजाजत, मिलते हैं फिर कल सेम टाइम पर। और कल पेड क्लास आपकी स्टार्ट हो रही है 3 बजे से पॉलिटी यानी राज व्यवस्था के साथ, ठीक है। तो जय हिंद, जय भारत दोस्तों। फिर से मैं बता दूं, मेरा नाम है कौशलेंद्र प्रताप सिंह और आप सभी से मिलकर के मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई। Thank you so much.